Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम लोग पढ़ेंगे प्राचीन इतिहास में पाषाण काल के बारे में, और ये यूथ कंपटीशन टाइम की बुक है जिसमें सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन और जो न्यू क्वेश्चन है वो भी दिए गए हैं, जिसकी प्लेलिस्ट आपको हमारे चैनल में मिल जाएगी, पूरी बुक की प्लेलिस्ट मिल जाएगी। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें। चलिए देखते हैं हम लोग यहाँ पे पहला क्वेश्चन पूछा गया आपसे। पहला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, भीमबेटका पूरा पाषाण काल का एक प्रसिद्ध स्थल भारत के किस राज्य में स्थित है? भीमबेटका कहाँ पर स्थित है यह बताना है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश में। कहाँ पे है यह? मध्य प्रदेश में है। अब देखो यहाँ पे कुछ और पॉइंट बताए गए हैं। भीमबेटका पूरा पाषाण काल स्थल जो है का मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में स्थित है और इसकी खोज जो है श्रीधर विष्णु श्रीधर वा वाकणकर के द्वारा की गई थी और 2003 में इसको यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर स्थल में घोषित किया गया है। तो इस सारे पॉइंट आपको याद रखने हैं। उसके बाद सेकंड नंबर क्वेश्चन पूछा गया आपसे, प्राचीन भारतीय इतिहास के किस काल में मिट्टी के बर्तनों का पता लगाया गया था? प्राचीन भारतीय इतिहास के किस काल में मिट्टी के बर्तनों का पता लगाया गया था? तो इसका आंसर हो जाएगा नौ पाषाण काल में मिट्टी के बर्तनों का पता लगाया गया था। उसके बाद और आपको यहाँ पे एक पॉइंट याद रखना है, मिट्टी के बर्तनों का सबसे पहला प्रमाण मेहरगढ़ के नौ पाषाण स्थल से मिला है जो पाकिस्तान में स्थित है। क्वेश्चन पूछ लिया जाए मेहरगढ़ कहाँ पे स्थित है तो बताएंगे पाकिस्तान में है। और सबसे पहला प्रमाण जो मिला था मिट्टी के बर्तनों का वो कहाँ पे मिला था? वो मिला था मेहरगढ़ से। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है थ्री नंबर, निम्न में से कौन सा पूर्व ऐतिहासिक स्थल मिट्टी की सतहों पर खुर के निशान के रूप में मवेशियों के पालन का पुरातात्विक प्रमाण प्रदान करता है? तो मवेशियों के पालन का जो पुरातात्विक प्रमाण प्रदान करता है वो स्थल का नाम है महगढ़ा। क्या नाम है? महगढ़ा नाम है। अब यहाँ पे देखो कुछ और पॉइंट आपको याद रखने हैं। महगढ़ा जो है इलाहाबाद जिले की मेजा तहसील के पहाड़ी क्षेत्र में बेलन नदी घाटी के तट पर स्थित है। इसकी खोज सन उन्नीस सौ पचहत्तर छिहत्तर में हुई थी। यहाँ से पफबाड़ा का साक्ष्य मिला है। इसके अतिरिक्त यहाँ से गोलाकार झोपड़ियाँ, गोलाकार झोपड़ियों के प्रमाण, चावल, मवेशियों के खुर के निशान, बकरी, भेड़, घोड़े, हिरण, जंगली सुअर की हड्डियों के रूप में मवेशी पालने के प्रमाण मिट्टी की सतह पर पाए गए हैं।
अगला क्वेश्चन पूछा गया है, प्रारंभिक मनुष्यों द्वारा उपयोग किए जाने वाले माइक्रोलिथ्स थे। माइक्रोलिथ्स क्या थे? माइक्रोलिथ्स जो थे पत्थर के औजार थे, उन्हें ही बोला गया था माइक्रोलिथ्स, जो प्रारंभिक मनुष्य में जो सबसे पहले मनुष्य के द्वारा यूज किया गया था। और यहाँ पे देखो एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट दिया गया है, भीलवाड़ा जिले में कोठारी नदी के तट पर स्थित बागौर, बागौर भारत का सबसे बड़ा मध्य पाषाणिक स्थल है और इसी काल से शवों को दफनाने की प्रथा शुरुआत मानी जाती है। कौन से काल से शवों को दफनाने की प्रथा शुरुआत हुई? मध्य पाषाण काल से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में पुरातात्विक महत्व का एक पूरा पाषाण स्थल है? निम्नलिखित में से कौन सा भारत में पुरातात्विक महत्व का एक पूरा पाषाण स्थल है? तो इसका आंसर हो जाएगा वो पुरातात्विक महत्व का पूरा पाषाण, पाषाण जो स्थल है वो, वो है हुनासागी। क्या है? हुनासागी। और देखो यहाँ पे ये जो बुक है इसकी सबसे महत्वपूर्ण विशेषता ये है कि इसमें जो क्वेश्चन उसका आंसर दिया गया है उसके साथ साथ में उसके जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं उस क्वेश्चन से वो सारे दिए गए हैं। तो बस आप लोग बस इतना ही पढ़ लीजिए, उसके बाद आपको किसी और बुक से कुछ भी पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। देखो अब यहाँ पे जैसे हुनासागी, हुनासागी कर्नाटक राज्य में स्थित एक प्रारंभिक पूरा पाषाण स्थल है। हुनासागी के पूरा पाषाण उपकरण चूना पत्थर, बलुआ पत्थर, क्वार्टजाइट, डोलोराइट, चर्ट जैसे विविध प्रकार के पत्थरों से बने हैं। उसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट और बताया गया, जैसे कि बुर्जहोम कहाँ पे है? जम्मू कश्मीर में है। मेहरगढ़ कहाँ पे है? बलूचिस्तान पाकिस्तान में है। चिरांद कहाँ पर पड़ता है? सारण बिहार में। ये सारे नौ पाषाणकालीन ज्ञात स्थल हैं। जो अब क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा जैसे कि चिरांद, चिरांद कहाँ पर स्थित है? तो बताएंगे सारण बिहार में। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है सेल्टेक, सेल्टेक नौ पाषाणकालीन, तो सेल्टेक नौ पाषाणकालीन काल, नौ पाषाणकालीन क्या है? एक उपकरण है। तो यहाँ पे बी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अब देखो यहाँ पे सेल्ट के बारे में बताया गया है, सेल्ट एक नौ पाषाणकालीन उपकरण है। पूरा पाषाण काल के विपरीत इस अवधि में लोगों ने पॉलिश किए गए पत्थरों के औजारों और कुल्हाड़ियों का उपयोग करना शुरू किया, जिन्हें सेल्ट कहा जाता था। क्या कहता है? जैसे कुल्हाड़ी और जो औजार थे पत्थर के, उनमें पॉलिश जो की जाती थी उसे क्या कहा जाता था? सेल्ट कहा जाता था। पॉलिश किए गए जो उपकरण थे उनको सेल्ट बोला गया। अगला क्वेश्चन है सेवन नंबर, प्रागैतिहासिक काल के पहले युग को क्या कहा जाता है? यह भी प्रागैतिहासिक का, प्रागैतिहासिक, प्रागैतिहासिक काल का जो पहला युग था उसे क्या बोला गया? उसे बोला गया था पूरा पाषाण काल। क्या बोला गया था? पूरा पाषाण काल बोला गया था।
और अगला पॉइंट यहाँ पे देखो, एक और पॉइंट आपको नोट करना है इसको, निम्न तीन भागों में विभाजित किया गया है। जो पूरा पाषाण काल है उसको कितने भागों में विभाजित किया गया है? तीन भागों में, जैसे कि निम्न पूरा पाषाण काल, मध्य पूरा पाषाण काल और उच्च पूरा पाषाण काल। तो ये पॉइंट भी आपको याद रखने हैं। उसके बाद एट नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस पुरातात्विक स्थल पर गर्त आवासों के प्रमाण हैं? जो गर्त आवासों के प्रमाण पाए गए हैं वो मिले बुर्ज होम से। कहाँ से? बुर्ज होम से। अब देखो यहाँ पे बुर्ज होम के बारे में कुछ फैक्ट हम लोग पढ़ लेते हैं। हम लोग पढ़ लेते हैं जैसे कि यहाँ पे बुर्ज होम नौ पाषाण युगीन पुरातात्विक महत्व वाला जम्मू कश्मीर राज्य का प्रमुख ऐतिहासिक स्थल है। अब क्वेश्चन पूछा जाएगा कि बुर्ज होम कहाँ पर स्थित है, तो बताएंगे जम्मू कश्मीर में स्थित है। यहाँ पर कई प्राचीन भूमिगत आवास पाए गए हैं। बुर्ज होम में मालिक के मर जाने पर उसके शव को पालतू कुत्ते के साथ ही दफनाया जाता था। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, तो ये भी आपको याद रखना है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, मेहरगढ़ नौपाषाण काल की बस्ती पाकिस्तान के प्रांत में स्थित है। जो मेहरगढ़ है वो पाकिस्तान के कहाँ पे स्थित है? बलूचिस्तान प्रांत में स्थित है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अब देखो यहाँ पे मेहरगढ़, मेहरगढ़ के बारे, बारे में हम लोग पढ़ लेते हैं। जैसे कि मेहरगढ़ पुरातात्विक दृष्टि से महत्वपूर्ण एक स्थान है जहाँ नौपाषाण युग के बहुत से अवशेष मिले हैं। यह स्थान वर्तमान में बलूचिस्तान पाकिस्तान में बोलन नदी के किनारे स्थित है। मेहरगढ़ जो है कौन सी नदी किनारे स्थित है? बोलन नदी किनारे और बलूचिस्तान प्रांत और पाकिस्तान में स्थित है। यह प्राचीनतम कृषि एवं पशुपालन से संबंधित साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है जो कि प्राचीनतम कृषि के साक्ष्य एवं पशुपालन के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं, तो ये मिले मेहरगढ़ से। उसके बाद अगला क्वेश्चन पूछा गया है, पुरातात्विक स्थल इनाम गांव कहाँ स्थित है? इनाम गांव स्थित है महाराष्ट्र में। कहाँ पे? महाराष्ट्र में। अब देखो यहाँ पे जो इनाम गांव है ये कहाँ पे स्थित है? महाराष्ट्र में स्थित है। कौन सी नदी के किनारे? तो भीमा नदी के किनारे स्थित है। अब यहाँ के जो सॉरी यहाँ पे देखो थोड़ा फिर से देखते हैं हम लोग यहाँ पे देखो जो यहाँ पे जो इनाम गांव है भारत के महाराष्ट्र राज्य में स्थित है और ये भीमा नदी की सहायक नदी घोड़ के तट पर स्थित है। कहाँ पे? जो भीमा नदी की एक सहायक नदी घोड़ इसके तट पर स्थित है। यह ताम्रपाषाणिक संस्कृति से जुड़ा स्थल है। इनाम गांव के लोगों का मुख्य पेशा कृषि था। जानवरों को दूध और मांस के लिए पाला जाता है।
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, पुरातत्व स्थल कोलडीहवा कहाँ स्थित है? कोलडीहवा स्थित है उत्तर प्रदेश में। कहाँ पे? उत्तर प्रदेश में। अब देखो यहाँ पे कोलडीहवा के बारे में कुछ पॉइंट दिए गए, जैसे कि कोलडीहवा भारत के उत्तर प्रदेश में एक पुरातात्विक स्थल है। उत्तर प्रदेश इलाहाबाद प्रयागराज में स्थित कोलडीहवा एकमात्र ऐसा नौपाणी नौपाषाणिक पुरास्थल है जहाँ पे छः हज़ार ईसा पूर्व में धान की खेती किए जाने का प्रमाण मिला है। नवीनतम खोज के नगर जिले के लाहुरा देव जिसमें से आठ हज़ार बीसी से प्राप्त हुआ है। उसके बाद ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन पूछा गया है, निम्नलिखित में से किस प्रागैतिहासिक भारतीय स्थल पर होमोरेक्टस मानव की खोपड़ी पाई गई थी? तो जो होमोरेक्टस या मानव की खोपड़ी जो पाई गई थी, यह पाई गई थी हथनोरा से। किससे? हथनोरा से। अब देखो जैसे कि हथनोरा मध्य प्रदेश में नर्मदा घाटी में एक गांव है। ये भारतीय स्थल पर होमोरेक्टस मानव की खोपड़ी पाई गई थी। नर्मदा घाटी के जीवाश्मों में हाथी, घोड़े, दरियाई घोड़ा, जंगली भैंसों के जीवाश्म के साथ होशंगाबाद जिले के हथनोरा में 5 दिसंबर उन्नीस सौ बयासी को सत्तर हजार वर्ष पुराने मानव के कपाल अवशेष डॉक्टर अरुण सोनकिया ने प्राप्त किया था। किसने प्राप्त किया था? डॉक्टर अरुण सोनकिया ने। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर पुरातत्वविदों को पांच जंगली कुत्तों और बारह सिंगों के सींग के अवशेष मिले हैं? ये मिले थे बुर्जहोम से। कहाँ से? बुर्जहोम से। पांच जंगली कुत्तों और बारह सिंगों के सींग के अवशेष प्राप्त हुए थे बुर्जहोम से। उसके बाद अगला क्वेश्चन दिया गया है, जोरवे कल्चर एक चालकोलिथिक पुरातात्विक स्थल था जो वर्तमान समय में निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य में स्थित है? जो जोरवो कल्चर है यह स्थित है महाराष्ट्र में। कहाँ पे? महाराष्ट्र में। अब देखो यहाँ पर जोरवे संस्कृति ताम्रपाषाणकालीन संस्कृति है। कौन सी संस्कृति है? ताम्रपाषाणकालीन संस्कृति है। एम एन देश पांडे ने इस संस्कृति की खोज की थी। किसने की थी? जोरवे संस्कृति की खोज एम एन देश पांडे ने। जोरवे महाराष्ट्र राज्य के अहमदनगर जिले में गोदावरी नदी की सहायक नदी प्रवरा के तट पर स्थित है। कहाँ पर? प्रवरा के तट पर स्थित है, जहाँ पर जीव संस्कृति के अवशेष प्राप्त हुए हैं। जोरवे संस्कृति प्रमुख रूप से पश्चिमी महाराष्ट्र में विकसित हुई। जोरवे संस्कृति के प्रमुख स्थल चंदौली, सोनगांव, इमामगांव, जोरवे, नासिक तथा दायमाबाद आदि हैं। जोरवे संस्कृति का समय काल चौदह सौ ईसा पूर्व से सात सौ ईसा पूर्व तक माना जाता है।
उसके बाद अगला क्वेश्चन दिया गया है, जम्मू कश्मीर में पुरातात्विक महत्व का स्थल निम्नलिखित में से कौन सा है? तो सभी को मालूम होगा, कई बार हम लोगों ने पढ़ लिया कि जो बुर्जहोम है ये कहाँ पे है? जम्मू एंड कश्मीर में है। तो यहाँ पे हमारे जितने भी क्वेश्चन दिए गए थे पूरा पाषाण काल में वो कंप्लीट हो गए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।